आपने कहा कि धर्म के आधार पर दूसरा मुल्क बना, पर वहां पर शिया और अहमदी, बलोच, ये भी तो प्रताड़ित हैं वहां पर।
देखिए, वो प्रताड़ना आंकड़ों के आधार पर इतनी सिद्ध नहीं की जाती और पूरी दुनिया में सारा ब्लॉक मुस्लिम ब्लॉक माना जाता है।
हम्म।
आप मेरी बात समझ कर चलिए। और शिया, अहमदिया वो तो छोड़िए, मुसलमान को भी अधिकार है यहाँ एप्लीकेशन करने का। हमारे संविधान ने रास्ता खोला है, वो एप्लीकेशन कर कर ना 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 रेफ्यूजी के तौर पर नहीं, नागरिकता लेने के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
रेफ्यूजी के तौर पर। हाँ।
भारत सरकार इनकी भारत की सुरक्षा और भारत की बाकी सारी चीजों को देखते हुए उसका निर्णय करेगी।
अच्छा, तो एक काउंसिल या कुछ।
रास्ता किसी के लिए बंद नहीं है।
अच्छा।
ये स्पेशल एक्ट इसलिए बनाया है कि ये किसी भी वैध डॉक्यूमेंट के बगैर शरण में आए हैं, बॉर्डर क्रॉस कर कर आ गए हैं।
हम्म। तो अब आपने पोर्टल भी अ, खोल दिया है, उसमें वो सारे डिटेल्स करेंगे। वो पोर्टल सुरक्षित है और अगर किसी के पास दस्तावेज नहीं है तो क्या अब वो ना नागरिक है, ना माइग्रेंट है, ना रेफ्यूजी है, क्या बन जाते हैं?
देखिए, मैं आपको बताता हूं, जिनके पास दस्तावेज नहीं है इसका रास्ता हम बाद में ढूंढेंगे, परंतु जिनके पास दस्तावेज है वो मेरे एक रफ अंदाज से पचासी प्रतिशत से ज्यादा है।
हम्म। और कितनी देर लगेगी, अ, क्योंकि उन्हें एक ओथ भी लेना पड़ेगा। अ, वो सब।
हमने कोई समय मर्यादा नहीं रखी है,
अच्छा।
आराम से सब लोग एप्लीकेशन करें। मैं सबको अपील करता हूं, आप आराम से करिए। ये एप्लीकेशन देश की सभी भाषाओं में है, आपकी भाषा में आप डाउनलोड कर सकते हो, एप्लीकेशन कर सकते हो और आपकी समय की अनुकूलता से भारत सरकार आपको इंटरव्यू के लिए बुलाएगी और डॉक्यूमेंट की ऑडिट के लिए बुलाएगी
और वो फेस टू फेस इंटरव्यू होगा या फिर फेस टू फेस होगा?
या फेस टू फेस होगा, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर आना पड़ेगा।
और अगर वो सेकंड जनरेशन रेफ्यूजीज है, मतलब अगर उनके बच्चे हो गए हिंदुस्तान में, तो
पंद्रह अगस्त दो हजार उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर इकतीस दिसंबर दो हजार चौदह तक जो भी आए हैं वो और उनके बच्चों का भारत में स्वागत है।
हम्म।